आज फिर उपस्थित हूँ मैं बीएसएनएल से जुड़ी एक वीडियो को लेकर। दोस्तों बीएसएनएल की अब जो है ठीक ठाक न्यूज़ जो है आने लगी है। बीएसएनएल के अच्छे दिन आने लगे हैं, क्योंकि बीएसएनएल अब जो है जो इसके ऊपर कर्जा है उसको भी अदा कर रहा है और जो सैलरी है उसको भी देने में सक्षम हो पा रहा है। दोस्तों फोर जी भी इसका जल्दी से लग जाएगा, क्योंकि अब जो है जुलाई का लास्ट वीक तो चल ही रहा है और जुलाई के लास्ट वीक में जो है इसका जो एसेट मोनेटाइजेशन की प्रक्रिया थी वो भी कंप्लीट होनी है। सैंतीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का रेवेन्यू वहाँ से जनरेट होगा। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी जो है न्यूज़ है, चाहे जो बीएसएनएल के कस्टमर हैं, कंज्यूमर हैं और चाहे इसके एम्प्लॉय हैं, क्योंकि दोस्तों हर एक व्यक्ति को जो बीएसएनएल से किसी भी प्रकार से रिलेशन रखता है, दिक्कत बहुत ज़्यादा उनको उठानी पड़ रही है, कनेक्टिविटी नहीं आती है या बहुत सारी दिक्कत। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग कॉन्ट्रैक्ट वर्कर के बारे में भी बात करेंगे और बात करेंगे बीएसएनएल के ऊपर कितना कर्ज था, कितना रह गया और कब तक बीएसएनएल बहुत अच्छे से चलने लगेगा, और सेकंड इंस्टॉलमेंट जो कि बीआरएस की अभी बची है उसके बारे में भी गौर करेंगे। लेकिन जानते हैं सबसे पहले आज की इस खास न्यूज़ को। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों एक बात कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना, ताकि आपके लिए हर एक यूजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और अपडेट रह सके हर एक खास न्यूज़ से। दोस्तों बीएसएनएल अब ज़्यादा टाइम नहीं लेगा और बीएसएनएल चलेगा अच्छे से। तो नई दिल्ली की रिपोर्ट है दोस्तों, बताएं कि बीएसएनएल के ऊपर जो फाइबर कंपनियां हैं, फाइबर कंपनियों का 300 से ऊपर, 200 से ऊपर, लगभग 250 के करीब में जो पैसा था वो अटका हुआ था, 250 करोड़। तो चलिए जानते हैं। 26 जुलाई डेटा नेटवर्क समाधान प्रदाता कंपनी स्टरलाइट टेली टेक्नोलॉजीज़ का भारत संचार निगम लिमिटेड यानी बीएसएनएल के ऊपर बकाया अब 100 करोड़ रुपए से भी कम रह गया है। कंपनी को उम्मीद है कि बीएसएनएल इस साल ही शेष बकाये के बड़े हिस्से का भुगतान कर देगी। स्टरलाइट टेक समूह के मुख्य अधिकारी सीईओ आनंद अग्रवाल ने ये कहा है कि बीएसएनएल के ऊपर स्टरलाइट का बकाया 2018 के अंत तक 230 करोड़ रुपए के करीब रह गया था। उन्होंने पीटीआई भाषा से कहा है, बीएसएनएल के ऊपर हमारा बकाया अब 100 करोड़ रुपए से भी नीचे रह गया है। दोस्तों बताएं आपके लिए कि जो फाइबर होते हैं, जो केबल होती है, आपने सुना होगा कि केबल कट गई। दोस्तों यही केबल होती है, यही केबल जो है स्टरलाइट कंपनी सेल करती है और बीएसएनएल ने उसको बाई किया था। लेकिन एक्चुअली होता क्या है कि इसका टेंडर होता है, जब ज़्यादा ज़्यादा मोटा जो है रकम का काम होता है तो उसमें जो है बीएसएनएल हो या कोई भी कंपनी हो, पहले टेंडर करती है और वो कहती है कंपनी से कि पहले आप जो है हमारे जो आ, काम है, जो फाइबर लगाने हैं वो फाइबर आप लगाइए। उसके बाद भी अगर छः महीने तक आपके फाइबर वर्क ठीक ठाक करते हैं उसके बाद हम आप लोगों के लिए पैसा देंगे। इसमें आधा पैसा पहले दे देते हैं और आधा जो है बाद में देते हैं। कहीं कहीं पूरा पैसा बाद में दिया जाता है, लेकिन पूरा पैसा पहले कभी नहीं दिया जाता है। तो यही पैसा जो है बचा हुआ है बीएसएनएल के ऊपर और वो पैसा लगभग जो है अब पे कर दिया है और लगभग सौ करोड़ से नीचे पैसा बचा है, वो भी जल्दी से हो जाएगा। और हमारा मानना है कि इसका एक बड़ा हिस्सा चालू कैलेंडर वर्ष के भीतर चुका दिया जाना चाहिए। एक समय में 2018 के अंत में यह 220 से 230 करोड़ रुपए था। यह बकाया बीएसएनएल को ऑप्टिकल फाइबर केबल की बिक्री को लेकर है, जिसके आपूर्ति 2018 में हुई थी। अग्रवाल ने कहा है, हमें बकाये का आधे से अधिक प्राप्त हो गया है और हम देख रहे हैं कि बीएसएनएल को उबारने की योजना के साथ धन प्रवाह भी शुरू हो गया है। स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज ने हाल ही में अपना परिणाम जारी किया था। दोस्तों, आपके लिए बताएं कि बीएसएनएल जो है चलेगा तो अच्छे से और चलने वाला भी था, लेकिन जो टेंडर कैंसिल हो गया है उसकी वजह से, वरना अब तक बीएसएनएल का 4G लगभग 50% साइट पर वर्क करने लगता। दोस्तों, ये आपके लिए एक बात और बताएं कि बीएसएनएल ने डायरेक्ट ये एक नोटिस जारी किया है कि हम पहले 4G को टाउन एरिया में, यानी जो शहर के एरिया हैं जैसे दिल्ली, बॉम्बे में तो MTNL work करती है, जैसे नोएडा, यूपी में और भी बहुत सारे हैं, तो गुजरात वगैरह के ऐसे शहरों में हम जो है बीएसएनएल की 4G service जल्दी प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि वहाँ से जो रेवेन्यू अच्छा जनरेट होगा और जो रूरल एरियाज़ हैं उनसे इतना अच्छा रेवेन्यू जनरेट नहीं हो पाएगा। तो इसलिए जो है हम पहले जो शहरी एरिया हैं उनमें पहले 4G लगाएंगे। कंपनी का एकीकृत शुद्ध लाभ छियानवे परसेंट की गिरावट के साथ जून तिमाही में पाँच पॉइंट नौ छः करोड़ रुपए पर आ गया था। इस दौरान कंपनी की कुल आय 38.5% घटकर 885.7 करोड़ रह गई थी। यह पूछे जाने पर कि क्या कंपनी के वृद्धि की राह पर लौटने की उम्मीद है, अग्रवाल ने कहा कि चालू वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में निश्चित रूप से कुछ वृद्धि देखने को मिलेगी और तीसरी तिमाही में पूरी तरह सामान्य हो जाएगी। दोस्तों, ये अपने व्यूज़ दिए क्योंकि ये जो कंपनियां हैं, स्टरलाइट जो कंपनी है फाइबर सेल करती है बहुत सारी टेलीकॉम कंपनियों के लिए, चाहे वो प्राइवेट टेलीकॉम सेक्टर की कंपनी हो चाहे गवर्नमेंट टेलीकॉम सेक्टर की कंपनी हो, यानी MTNL और बीएसएनएल।
उन्होंने ये कहा है काफ़ी ज़्यादा टाइम से जो है इनके साथ ये मिलकर वर्क कर रही है, अपने इंस्ट्रूमेंट जो है इनके लिए सेल करती है। तो उसे एक अनुमान लगाया गया है, उसे पूछा गया कि कब जो है बीएसएनएल अच्छे से चलने लगेगा, आपको क्या उम्मीद है? तो उन्होंने ये कहा है कि बीएसएनएल जो है अगली तिमाही में ठीक ठाक हो जाएगा और उससे अगली तिमाही में सामान्य हो जाएगा, जैसे कि पहले चल रहा था। दोस्तों अगर तिमाही तिमाही लगाए तो छः महीने बनते हैं, और जैसा कि मैं पहले भी अपनी वीडियो में बता चुका हूँ कि बीएसएनएल ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने लेगा और बहुत अच्छे से वर्क करने लगेगा। हाँ दोस्तों, एक ये दुखद घटना ज़रूर हो सकती है बीएसएनएल के लिए, क्योंकि जो जियो है और जियो जो कि एक प्राइवेट टेलीकॉम सेक्टर कंपनी है और मार्केट में काफ़ी अच्छा जो है उसने दबदबा बनाया हुआ है। हर एक बंदा जियो को यूज़ कर रहा है क्योंकि बीएसएनएल फ़िलहाल इतनी अच्छी सर्विस नहीं दे पा रहा है। और जितनी भी और भी कंपनियां एयरटेल वगैरह, वोडा, आइडिया, ये तो सब डूब ही चुकी है। एयरटेल जो है काफ़ी महंगा प्लान देती है, इसलिए बीएसएनएल दे नहीं पाती है और दोस्तों जियो के लिए इसीलिए प्रेफर कर रहा है। एक बात और बताएं दोस्तों, जियो ने जो है दिल्ली में, बॉम्बे में, लखनऊ में, जो यानी जो मेट्रो सिटीज़ हैं उनमें जो मेट्रो हैं उनमें 5G launch करने की बात की है। और हाल ही में मुकेश अंबानी ने एक बयान दिया था, उन्होंने कहा था कि इस प्रक्रिया को जल्दी से पूर्ण कराया जाएगा ताकि जो 5G service है लोगों को जल्दी से मिल सके। दोस्तों 5G service का बहुत अच्छा जो है एक मार्केट रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों अगर आप एक जीबी की मूवी अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो केवल और केवल एक मिनट में या डेढ़ मिनट में 5G के थ्रू हो जाएगी। और जबकि इसमें बात करें तो 20 से 25 मिनट तक ले लेता है। अगर अच्छी सर्विस नहीं आती है तो और ज़्यादा समय भी लग सकता है। लेकिन दोस्तों 5G काफ़ी अच्छा है, तो दोस्तों बीएसएनएल का 4G 5G की टक्कर कर पाएगा तो जल्दी से बीएसएनएल के लिए बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत है अपनी 4G की। और 4G भी इसका जल्दी ही दिया जाएगा, अगले महीने में हो सकता है इसका टेंडर हो जाए। तो काफ़ी अच्छी जो है न्यूज़ निकल निकल कर आ रही है। और दोस्तों हाँ, आप बात कर लेते हैं सैलरी के बारे में। तो दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट वर्कर की सैलरी दो महीने की सैलरी पे कर दी गई है। मैं उन कॉन्ट्रैक्ट वर्कर की सैलरी की बात कर रहा हूँ जो टावर पर, जो बीएसएनएल की साइट्स हैं, जो बीएसएनएल के टावर हैं, वहाँ जो एज ए गार्ड रहते हैं, एज ए चौकीदार जो है काम करते हैं, जो जनरेटर चलाने का काम और भी बहुत सारे काम होते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। दोस्तों उनकी एक से दो महीने की सैलरी दे दी गई है। पंद्रह सोलह महीने में केवल दो महीने की सैलरी उनकी दी गई है। और दोस्तों ये बात मैं कर रहा हूँ यूपी की, अदर स्टेट में भी दे दी गई होगी या नहीं दी गई है तो जल्दी दे दी जाएगी। आप संपर्क कर सकते हैं जो भी आपके अधिकारी हैं उन लोगों से। और दोस्तों बीआरएस के सेकंड इंस्टॉलमेंट की बात करी जाए तो बीआरएस का सेकंड इंस्टॉलमेंट भी जो एसेट मोनेटाइजेशन की प्रक्रिया है उसको कंप्लीट होने के बाद ही बीआरएस लोगों को दिया जाएगा, जो कि इसके लिए फॉर्म भरे थे उन लोगों के लिए VRS दिया जाएगा। लेकिन दिया जब ही जाएगा जब जो एसेट मोनेटाइजेशन की प्रक्रिया है, यानी वहाँ से काफ़ी मोटा रेवेन्यू जनरेट होने वाला है, सैंतीस हज़ार पाँच सौ करोड़ उसी पैसे से दिया जाएगा। और दोस्तों एक्सग्रेटिया का पैसा दे दिया गया है, बावन सौ छिहत्तर करोड़ रुपया दे दिया गया है बीएसएनएल के लिए। गवर्नमेंट ने बीएसएनएल की, अगर आपके खाते में नहीं आया तो आज आएगा जल्दी ही। और दोस्तों ग्रेच्युटी का भी पैसा दे दिया गया है। दोस्तों ग्रेच्युटी का पैसा दे दिया गया है बारह सौ करोड़ रुपए, तो आपके लिए जो है ग्रेच्युटी का भी पैसा दिया जाएगा। केवल जो B R S of T employee हैं उनका केवल VRS का पैसा बचा है, सेकंड इंस्टॉलमेंट वो भी आधा पैसा दे दिया गया है। तो दोस्तों आप जो है वो भी पैसा जल्दी से दे दिया जाएगा। उम्मीद है अगले महीने तक पैसा दे दिया जाएगा और सैलरी भी दे दी जाएगी, और उससे अगले महीने में जो है टेंडर फेंडर भी हो जाएगा, तो अच्छे से बीएसएनएल चलेगा, तो अब चिंता करने की बात नहीं है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों शेयर करिए अपने साथी एम्प्लॉय के साथ, ताकि वो भी अपडेट रह सके कि कब तक बीएसएनएल अच्छे से चलेगा। दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, ताकि आपके लिए हर एक यूज़फुल नोटिफिकेशन मिल सके मैं जब वीडियो अपलोड करूं तब। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय दोस्तों।